नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम Digilocker के बारे में सीखेंगे। Digilocker क्या है, Digilocker के बारे में समझेंगे। तो Digilocker अगर हम बात करें तो डिजिटल इंडिया, Digital India के तहत Digilocker को लॉन्च किया गया 2015 में। डिजिटल इंडिया पर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, जिसे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दे रखा है डिजिटल इंडिया के बारे में। अगर आपने डिजिटल इंडिया के विषय में मेरी वीडियो नहीं देखी हो तो उसे आप इस डिस्क्रिप्शन के लिंक पर जाकर देख सकते हैं। तो डिजिटल इंडिया के द्वारा डिजिटल लॉकर को लॉन्च किया गया 2015 दिसंबर 2015 में। ये डीजी Digilocker क्या है? तो Digilocker एक भारतीय डिजिटलीकरण ऑनलाइन सेवा है जो इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय भारत सरकार द्वारा अपनी डिजिटल इंडिया योजना के तहत प्रदान की जाती है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि दिसंबर 2015 में डिजिटल इंडिया योजना स्कीम के तहत Digilocker को लॉन्च किया गया। Digilocker जितने भी आधार धारक हैं उन आधार धारकों को ये Digilocker सुविधा प्रदान होती है। अगर जिसके पास आधार संख्या है, आधार कार्ड है, वो अपना Digilocker बना सकते हैं और उस Digilocker में उस Digilocker में अपने डिजिटल दस्तावेज जैसे कि ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन पंजीकरण, शैक्षणिक marksheet, PAN card, voter card जैसे प्रमाणिक दस्तावेजों को वहाँ पे उस Digilocker अकाउंट्स में अपना वहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं क्लाउड के रूप में। वहाँ पे उस खात वो जो खाता प्रदान करता है उसे आप उससे कहीं भी उस दस्तावेज को किसी भी सिस्टम्स के थ्रू, किसी भी कंप्यूटर्स पे कहीं भी मोबाइल से लॉगिन करके आप वहाँ उसको एक्सेस कर सकते हैं। मतलब वो क्लाउड के रूप में आप उस दस्तावेज को स्टोर करते हैं जिसे आप कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं, एनीवेयर एनीवेयर एनी टाइम। यह दस्तावेज की स्कैन स्कैन की गई प्रतियों को अपलोड करने के लिए आपको एक जीबी स्टोरेज कैपेसिटी Digilocker के अंदर रहती है। मतलब एक जीबी तक आप डेटा को स्टोर कर सकते हैं अपने Digilocker account में। यह सुविधा पाने के लिए बस आपके पास भारत सरकार द्वारा प्रदत्त आधार कार्ड होना चाहिए। अपना आधार अंक डालकर उपयोगकर्ता अपना Digilocker खाता खोल सकते हैं और अपने ज़रूरी दस्तावेज सुरक्षित रख सकते हैं। इसी को मैंने इंग्लिश में यहाँ पे दे रखा है, इसको राइट कर रखा है। DigiLocker is a an Indian digitalisation online service provide by the Ministry of Electronics and Information Technology, Government of India under its Digital India scheme. जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि डिजिटल इंडिया स्कीम के तहत दिसंबर 2015 में Digilocker अकाउंट्स को क्या किया गया था, लॉन्च किया गया था और ये भारत सरकार के द्वारा डिजिटल इंडिया स्कीम के तहत लॉन्च किया गया है। इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। सेम वही बात है कि यहाँ एक जो भी स्टोरेज कैपेसिटी आपको मिलती है जिसमें कि आप educational marksheet, PAN card, voter card को आप स्टोर करके रखते हैं। इसके लिए आपके पास एक क्या होना चाहिए, भारत सरकार द्वारा प्रदत्त आधार कार्ड आधार कार्ड होना चाहिए, जिसके द्वारा आप डिजीलॉकर अकाउंट्स को उपयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि एडवांटेज ऑफ डिजीलॉकर के विषय में। तो it is safe, secure and free. जाहिर सी बात है कि जब अगर हमारे पास एक अकाउंट हो और उस अकाउंट्स पे हम कोई डाटा अपलोड कर देंगे तो हमें दस्तावेज, हमारा जो दस्तावेज हो है वो वहाँ पे हमारा सेफ हो गया, क्योंकि हम उसको अपना अकाउंट्स जब बनाते हैं तो उसका यूज़र आईडी और पासवर्ड जो गोपनीय होती है उसे हम अपने पास रखते हैं, जिसको हम अपना उपयोग करके अपने डॉक्यूमेंट्स को जब चाहें प्राप्त कर सकते हैं। इस, इससे हमारा डॉक्यूमेंट्स क्या है, ऑनलाइन वहाँ पे जो अकाउंट्स है उस पर हमारा वो सेव है, सुरक्षित है, सिक्योर है। और ये डिजी लॉकर बनाने के लिए किसी प्रकार को आप, आपको पैसे की देने की आवश्यकता नहीं होती है। ये फ्री ऑफ कॉस्ट सुविधा है जिसे आप बना सकते हैं। जैसे आप जीमेल अकाउंट बनाते हैं, जीमेल अकाउंट्स पे भी अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स को आप अपलोड करके रखते हैं या कुछ डॉक्यूमेंट्स को आप वहाँ से भी पाते हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पे रखते हैं, अपने इन्फॉर्मेशंस को, अपने मैसेज को सुरक्षित रखते हैं और उसका पासवर्ड, उसका यूज़र आईडी, उसका ईमेल आईडी, पासवर्ड आपके पास होता है, जिससे कि वो दूसरे कोई उसको एक्सेस नहीं कर पाते हैं। तो कहीं ना कहीं वो डेटा जो है आपका सेफ, सेफ है, सिक्योर है, ये सुरक्षित है और फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसे आप वहाँ पे यूज़ करके उस अकाउंट्स को बनाते हैं। तो यहाँ पे डिजी लॉकर भी ये फ्री है, जिससे कि आप Digilocker accounts free of cost बना सकते हैं, अपने डेटा को सेफ रख सकते हैं, सिक्योर रख सकते हैं। अपने सर्टिफिकेट्स, वोटर्स कार्ड को, पैन कार्ड्स को, ड्राइविंग लाइसेंस को वहाँ पे आप अपलोड करके सुरक्षित रख सकते हैं। We can use it to store important and official document. मैंने वैसे ही वैसे पहले भी कहा कि आप अपने इम्पोर्टेंट्स, मतलब कि जैसे आपका वोटर आईडी है, ड्राइविंग लाइसेंस है, आपका एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स है, कोई ऑफिशियल्स डॉक्यूमेंट है, तो उसको आप वहाँ पे स्टोर रख सकते हैं। एक जीबी तक का स्टोरेज जो कैपेसिटी होता है, उस स्टोरेज कैपेसिटी के अंदर आप अपने डेटा को वहाँ पे सुरक्षित रख सकते हैं। उस डिजी लॉकर अकाउंट में, खाता में आप उस, उस उसका पासवर्ड यूज़ करके, अपना आधार कार्ड संख्या यूज़ करके, अपने मोबाइल नंबर्स को यूज़ करके वहाँ पे आप उस चीज़ को रख सकते हैं, वहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स को रख सकते हैं। Any time any where access, आप अपने सर्टिफिकेट्स को कभी भी वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, कभी भी किसी समय आप उसको एक्सेस कर सकते हैं।
इसको मैंने यहाँ पे ग्राफ के थ्रू जो है फुली सिक्योर एक्सेस, मतलब पूरे रूप से ये सुरक्षित है, क्योंकि जब आप अपने यूज़र आईडी, अपने पासवर्ड्स को सिर्फ और सिर्फ आप ही जब एक्सेस कीजिएगा तो ये पूर्ण रूप से सुरक्षित है। एनीवेयर एनी टाइम, मतलब कि आप इसको मोबाइल पे भी और अपने कंप्यूटर डेस्कटॉप पे भी इसको ओपन करके इस अपने डॉक्यूमेंट्स को प्राप्त कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। पेपरलेस एंड इन्वायरमेंट फ्रेंडली, मतलब कि ये पेपरलेस है, किसी प्रकार से यहाँ पे पेपर्स वाली जो बात है यहाँ पे नहीं है, आपकी सॉफ्ट कॉपी वहाँ पे स्टोर रहती है, तो ये पेपरलेस है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आपने इस वीडियो के माध्यम से ये समझा होगा कि Digilocker क्या है।